चावनी के श्यामनगर स्थित हिम्शिखा स्कूल की गली में घुम रहे बेसहारा सान को डंडा लेकर भगाना छेप्टर वर्षिये बुजुर्ग कश्मीर सिंग को उस समय महंगा पड़ गया जब गुस्से में आए सान ने बुजुर्ग पर हमला कर उसी लहु नुहान कर दि और मौके से चला गया इस हाथसे को देख कर इलाके में हलकम मझ गया आनन फानन में इस थानी लोगों ने बुजूर्ग का प्राइवेट क्लिनिक में उपचार करवाया हाथसे में बुजूर्ग के माते पर गहरी चोट आई है यह पूरा हाथसा बुजूर्ग के घर में बचने के लिए भागे लेकिन सांड ने वहीं गिरा कर उन्हें घायल कर दिया फानिये लोगों में रोज है कि जिला प्रैशासन को जल्द ही बे सहारा पशुओ को पकरने के लिए कोई ठोस कदम उठाना चाहिए